Sachin भैया बाहर जाओ बाहर जाओ, कोई दवाई नहीं चाहिए, बाहर जाओ। तो फ्रेंड्स, सचिन Sarita की लड़ाई किस मोड़ है आई? हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। कल तक जहाँ Sarita जी और उनके हस्बैंड आके वीडियो में चीजें रखी थी उन्होंने, कॉल रिकॉर्डिंग और स्क्रीनशॉट्स रखे थे, जिसके बाद हम लोग सोच रहे थे कि सचिन इज रॉन्ग, है ना। तो सचिन का भी वीडियो आया कल, ठीक है, और जो उनका थंबनेल है भाई, और थंबनेल तो मतलब ये बनाते ही कुछ अलग से ही है, उसके साथ साथ नाट्य रूपांतरण के थ्रू इन्होंने चीजें क्लियर करी हैं और बहुत सारी चीजें, हाँ, मिलियन सब्सक्राइबर्स का घमंड Sarita जी, तो बहुत सारी चीजें आज मैं बात करूँगी। खैर पहले वीडियो स्टार्ट हो उससे पहले देखिए कौन सही कौन गलत, ये जनता डिसाइड करती है, ठीक है। यहाँ पर अब ये जो कंट्रोवर्सी है ना, ये इंस्टा से उठकर आ चुकी है यूट्यूब पर। एक वीडियो उनका आया, एक वीडियो इनका आया। उससे पहले इंस्टा पोस्ट के द्वारा ये लोग लड़ रहे थे, ठीक है। हालाँकि मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, मेन पेज जो इंस्टा पेज इनका गायब हो चुका है, रिपोर्ट्स हुई हैं। खैर सचिन ने बोला है कि मैं फिर से उठ जाऊँगा, मेहनत करूँगा, उठ जाऊँगा। सो फ्रेंड्स, कल ये वीडियो आया था, कल समहाउ मैं बिजी थी, मैं वीडियो नहीं डाल पाई थी, लेकिन थोड़ी सी कुछ चीज़ें और भी होती है लाइफ में चल रही होती है, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आप यूट्यूब इन कॉन्ट्रोवर्सीज में ही फंसे रहो, राइट। एक्चुअली मैं लाइफ जो चल रही होती है ना, वो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है मेरे लिए। तो friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप? I hope आप लोग मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। मैं सचिन की वीडियो पे बात करूं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से बस यही कहना चाहती हूँ, जो इनके पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, ठीक है, Saritajethudarak और यहाँ पे सचिन मनीषा, उन लोगों को इनकी वीडियोस, इनका बिहेवियर, ये कब किस टाइम पे क्या करते हैं, कितनी, अ, क्योंकि ये एक दो वीडियोस से हम जज नहीं कर सकते हैं। चार साल मतलब बहुत टाइम से जो लोग देख रहे हैं उन लोगों को पता होगा एक्चुअली में, ठीक है, चार साल या जब से ये लोग आए हैं कि ये किस तरह के लोग हैं, ठीक है। और यहाँ पे कमेंट्स में कुछ भी लिखने से पहले थोड़ा शब्दों का चयन ढंग से करिएगा, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं बात करूँगी, सचिन की वीडियो आई थी कल। मैंने अभी थोड़ी देर पहले जेठू, Saritajethudarak जी का जो इंस्टा पे जो ये डाल रहे हैं रील्स वगैरह, ठीक है, उसमें इन्होंने ये चीज़ बोली है कि जो सचिन ने अपनी वीडियो में, ठीक है, जिस चीज, जो चीज़ें बताई हैं प्रूफ के साथ, कॉल रिकॉर्डिंग के साथ, वो बस हमें ये चीज़ कंफर्म कर दे, पिन कर दे कमेंट, जैसे हमने भी अपने वीडियो में कमेंट पिन किया था जहाँ पे हमने लिखा था इस आ, मतलब किसी को आप हेट मत पहुंचाइए, ठीक है। तो वो भी ये पिन कर दे कि जो चीज़ें उसने बोली या जो कोई सेकंड पार्टी बोल रहा है, यानी कि जिससे कॉल रिकॉर्डिंग हुई है, ठीक है, जिसके साथ बातचीत हुई है, वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं, ठीक है। बस एक बार आप ये कंफर्म कर दो, ठीक है। आप बाप हो, और <clears throat> बाप बाप होता है, लेकिन दादा भी कुछ होता है। और फिर मैं देखो वीडियो लाऊँगा प्रूफ के साथ, लेकिन बस आप एक चीज़ एक बार ये कंफर्म कर दो पिन कमेंट करके, ये कहना है Sarita जी और उनके हस्बैंड का। देखिए, मैं आपको बता देती हूँ, कल जब मेरा वीडियो आया था, मैंने एक चीज़ यहाँ पे ज़रूर उठाई थी कि जो कॉल रिकॉर्डिंग Sarita जी के हस्बैंड ने मतलब उनके चैनल पे जो वीडियो में डाली थी, उसमें कुछ पार्ट में यही, उससे तो साफ यही लग रहा था कि जहाँ पे ईशू बोल रही है कि मैंने फोर्सफुली तो आपको नहीं बुलाया था यहाँ पे सचिन को, ठीक है। उसके बाद आ, कुछ स्क्रीनशॉट्स भी शेयर किए, ठीक है, कि <clears throat> पुरुषार्थ से रिलेटेड, फिर एक सेकंड चरित्र से रिलेटेड। तो उसके बाद सब लोगों को यही लगा कि क्या सचिन की ही गलती है, सचिन क्या Sarita जी और उनके हस्बैंड को नीचा दिखाने के लिए इंटेंशनली जानबूझ के ईशू के घर पे गया है ना। तो लोग जा जा के भर भर के उसको वहां पे गाली दे रहे थे। मैंने सचिन का वीडियो देखा। देखिए, मैं यहाँ पे यही कहना चाहती हूँ कि एग्जैक्ट चीजें इन लोगों को ही पता है, क्योंकि यहाँ पे ना कौन सही कौन गलत, अभी इनकी भी वीडियो आएगी, फिर से वीडियो ये डालने वाले हैं, उसमें ये क्या प्रूफ देते हैं उससे पता चलेगा। बात करते हैं सचिन पे, तो इन्होंने आज वीडियो में नाट्य रूपांतरण के थ्रू चीजें एक्सप्लेन करी हैं, ठीक है। जिस तरह से Sarita जी ने किस तरह से इनको रूम में जब ये आए थे मेडिसिन देने, और क्रिएटर्स भी थे, सात लोग थे टोटल, आपको पता चल चुका है, है ना। तो किस तरह से Sarita जी ने बोला था, उनकी आवाज़ किस तरह थी, किस टोन में थी, किस पिच पे थी, ठीक है, जिस तरह से बोला, तो वहां पे तो मैं ये कहना चाहती हूँ पिच हाई थी, ठीक है, वो किसी को भी लगेगा कि इंसल्ट ही करी थी। तो यहाँ पे Sarita जी ये पिच अगर इतनी हाई आप किसी को बोल रहे हो और इतने लोगों के सामने, तो डेफिनेटली उसे गलत लगेगा, ठीक है। प्लस बात होती है, ठीक है, उस टाइम पे she was pregnant, baby shower की वो थी, चीज़ें थी और पार्टी थी जो भी थी, लेकिन उस टाइम पे मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहती हूँ मूड स्विंग्स होते हैं, इमोशंस अप डाउन चलते हैं, ठीक है। और जैसे हमने उनकी वीडियो में ये भी देखा था जहाँ पे वो कह रही थी कि मैंने बहुत एक्सपेक्टेशंस करी थी, तो कुछ चीज़ें इनके मन में थी जो चल रही थी, जिसका गुब्बार कहीं ना कहीं निकला, ठीक है। ये सब चीज़ें बताते हुए इन्होंने एक और चीज़ बोली सचिन ने कि जो सृष्टि है, सृष्टि I think उनका भी एक चैनल है। देखिए अब नए नए यूट्यूबर्स, क्योंकि कंट्रोवर्सी उठ रही है तो बहुत सारे अदर यूट्यूबर्स भी दिख रहे हैं, सुन रहे हैं कि उनके साथ भी इन्होंने एक बजे रात रूम में बुलाकर आ, कुछ कहा था, ठीक है, उनकी भी इंसल्ट करी थी, चिल्लाई थी, कुछ चीज़ें उनके रिगार्डिंग भी इन्होंने यहाँ पे बोली है। फिर इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऐसी बोली कि Sarita जी अगर लैपटॉप को कुछ भी बोलेंगी, कुछ अदर चीज़ बोल देंगी कि टेबल है, बैट है, तो जेठू जी भी उसको टेबल बैट ही बोलेंगे, लेकिन नहीं, मैं सच बोलूंगा। तो इनका साफ साफ ये कहना था कि वो अपनी वाइफ को गलत में भी सपोर्ट कर रहे हैं, हाँ। तो यहाँ पे जेठू जी प्लीज़ आप इन सब चीज़ों का एक सॉलिड प्रूफ, सॉलिड आंसर दीजिए और सिर्फ हवा में बात मत करिए। यहाँ पे अगर आपके पास वाकई अपने को प्रोटेक्ट, अपने को बचाने के लिए सबूत हैं तो अपनी वीडियो में लगाइए, ठीक है। जहां तक बात रही, मैंने पहले भी कहा था वो जो कॉल रिकॉर्डिंग है उसको पूरा नहीं सुनाया था, ठीक है। तो हम लोग सेकंड पार्टी को एकदम से नहीं बोल सकते कि वो गलत है। अगर आपने मेरा कल का वीडियो देखा था, मैंने इस चीज़ पे क्वेश्चन मार्क उठाया था। तो यहाँ पे इनका ये भी कहना था कि ईशू गंगोर, हालाँकि सचिन ने अपनी वीडियो में बोला है कि मैंने ये ज़रूर बोला था कि आग लग जाएगी और मैं ये चाहता था कि इसके चैनल को एक बूस्ट मिले, लोग इसको देखें, ठीक है। और कहीं ना कहीं इन्होंने साफ चीज़ें ये भी बोली कि इनके चैनल को अगर ग्रोथ मिलती तो इसका, क्योंकि वहाँ पे Sarita जी को इन्होंने ब्लेम किया है कि वो नहीं चाहती किसी भी, मतलब इनसे आगे कोई भी निकले, ऐसा बोला है उन्होंने वीडियो में। तो ईशू की इनसे जो भी बात थी इन्होंने फिर सुनाई, जहाँ पे इनका ये कहना है साफ साफ कि जो Sarita जी और उनके हस्बैंड हैं उन्होंने Blackmail करके, ठीक है, जो कॉल रिकॉर्डिंग हमें सुनाई गई, उन्होंने उसमें यही बोला गया कि जो मामा जी हैं उन्होंने तो कहा था कि वो <clears throat> तुम हमारे उसमें, मतलब मामा जी ने बोला था कि कसम खाई थी उन्होंने कि ये कुछ भी कहीं पे भी ये रिकॉर्डिंग नहीं आएगी, हम अपना केस वापस ले लेंगे, ठीक है, आप कहीं पे भी मत डालना, बस आप हमें इंस्टा पे और यहाँ पे सोशल नेटवर्क पे आप हमें सही चीज़ें सही प्रूफ कर दो, इस तरह की चीज़ें बोली गई, ठीक है। तो ये कहना था उस जो थोड़ी सी देर की जो सचिन ने चलाई थी कॉल, मतलब जो उन्होंने कॉल करके बात करी थी एक्चुअली में, वो उसमें उन्होंने बताया। तो कोर्ट केस, तो क्या कोर्ट केस की वजह से ईशू ने वो जो पर्टिकुलर कॉल रिकॉर्डिंग है या फिर उनके मामा जी ने उनको दी, Sarita जी के हस्बैंड को, ठीक है, Sarita जी के सॉरी मामा जी ने, ईशू के मामा जी ने Sarita के हस्बैंड को ये कॉल रिकॉर्डिंग दी के कोर्ट केस से रिलेटेड, क्या इस चीज़ से डर के उन्होंने दी? खैर एक्चुअली में क्या सच्चाई क्या नहीं है ये अब हमें और चीज़ें क्लियर होंगी Sarita जी के वीडियो के आने के बाद। इन सब चीज़ों से तो यही लगता है भाई साहब, इन्होंने जैसे सचिन ने बोला कि आप कॉल रिकॉर्डिंग चला रहे हो, मेरे पास ऐसी कितनी कॉल रिकॉर्डिंग्स पड़ी हैं, ठीक है, जहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आके प्रूफ कर सकता हूँ। साथ साथ इन्होंने भाई ये भी बोला कि आप में घमंड है, मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं आपके, आप मेरे भी होने वाले हैं, आपको लगता है कि अभी <clears throat> मेरे आगे कोई भी नहीं है, तो घमंड है इनमें, और उसकी वजह से आपने सृष्टि सृष्टि से भी इनकी लड़ाई हुई है, कुछ बोला है। सालासर जाते हुए बस में भी इन्होंने कुछ मिलियन सब्सक्राइबर्स का घमंड हमें दिखाया था। ये चीज़ सचिन ने अपनी वीडियो में बोली है। आप लोगों ने अगर देखी होंगी वीडियो, उसमें उसने क्लियर कर दी हैं ये सब चीज़ें, और साथ साथ बहुत चीज़ें बोली गई हैं कि ईशू को भी सपोर्ट करिए, ठीक है। तो कई सारे मैंने देखा, अब मैं ईशू के चैनल पे भी गई, ठीक है, उनके व्यूज़ कम है, हालाँकि उनके सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा है। कम्युनिटी में भी लोग लिख रहे हैं कि देखो सो एंड सो फलानी जगह से हम आए हैं, सचिन ने हमें भेजा है और हम आपको कर रहे हैं सब्सक्राइब, ठीक है। तो क्रिएटर्स, इन्होंने ये भी बोला कि आप ज़बरदस्ती बनाती हो आ, कुछ क्रिएटर्स पे कि नहीं उसको अनफॉलो कर दो। तो यहाँ पे सचिन का ये साफ कहना था, कुछ लोगों को जब आपने अपना दबाव बढ़ाया तो उन्होंने कह दिया नहीं हम नहीं करेंगे, हम ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि वो जानते थे कि आप गलत हो।
तो फ्रेंड्स ये सब चीज़ें इन लोगों की चल रही है जो कभी बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे, जो हर आपने देखा होगा मोस्टली इन लोगों के ग्रुप में ये लोग कहीं भी जाते हैं, बहुत सारे क्रिएटर्स हैं और मोस्टली नेहा आशीष तिवारी हो गई, सचिन हो गई, Sarita जी, इन लोगों को हमेशा मैंने साथ में देखा, लेकिन अब चीज़ें निकल के आ रही हैं कि एक्चुअली में जो चीज़ें दिखती हैं यूट्यूब पे वो होती नहीं हैं। कितने ग्रजेस, कितनी सारी नफरतें लेके लोग बैठे हैं और कि, कितनी कॉल रिकॉर्डिंग्स अभी कितने यूट्यूबर्स की हमें सुनने को मिलेगी, राइट। तो यहाँ पे अभी जो एक रील आई है उसमें उन्होंने बोला है साफ, Sarita जी उनके हस्बैंड को ने बोला है कि भाई जो चीज़ तूने बोली है सोशल मीडिया पे आके, ये सब चीज़ें बोल दे कि जो चीज़ तूने बोली है, है ना, और ईशू ने बोली है कि उन्होंने तो बोला था कि हम कहीं पे भी नहीं डालेंगे और कोर्ट केस वापस ले लेंगे, कसम खाई थी, तो ये सब चीज़ें तू बोल दे कि कंफर्म कर दे कि सही है, ठीक है। और मैं अब वीडियो लाऊंगा, व्लॉग लाऊंगा और उसके प्रूफ के साथ लाऊंगा। तो फ्रेंड्स कौन सही कौन झूठ, कौन सच्चा बोल रहा है, कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, <clears throat> कौन वाकई सही है। क्योंकि अभी देखिए सचिन की वीडियो से तो यही लग रहा है कि यस यहाँ पर कुछ चीज़ें गलती हुई हैं Sarita जी के द्वारा। <clears throat> और Sarita जी की वीडियो जब हमने देखी थी तब हमें लगा था भाई सचिन गलत है, है ना, सचिन जानबूझ के किसी को हर्ट करने के लिए, अन इंटेंशनली, अनइंटेंशनली नहीं, इंटेंशनली किसी को हर्ट करने के लिए गया था ईशू के घर मिलने। और साफ साफ उसने ये भी बोला है कि आ, मुझे ईशू ने भी बोला था, ठीक है, और बच उसकी बेटी ने भी बोला था कि मामा जी आप आ जाओ, पहले भी उनके घर में शादियां थी तो मैं जा नहीं पाया था, उस टाइम मैं बिजी था, लेकिन यहाँ पे बेटी के बर्थडे पे मैं आशीर्वाद देने गया। और जो लोग कह रहे हैं कि बिना इनविटेशन के दिया, तो उन्होंने बोला कि नहीं मैं इनविटेशन के बाद साथ ही गया हूँ वहाँ पे। ये चीज़ कल क्लियर करी है सचिन ने और एड्रेस भी मुझे पहुंचाया गया था। सो फ्रेंड्स इसके साथ ना आप Sarita जी के चैनल पे अगर आप जाएंगे तो उन्हें बहुत हेट मिल रहा है, फिर से बॉडी शेमिंग शुरू हो गई है। तो ये एक नई कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो चुकी है। इसी बीच मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि निकी का वीडियो आ गया है। एक्चुअली में ना बहुत ज़्यादा इस टाइम सोशल मीडिया पे ना बहुत नेगेटिविटी, दुख, मतलब लोगों की लाइफ में खुद एक्चुअली में इतने दुख चल रहे हैं। आपकी क्या, आप लोग जब सोशल मीडिया पे आते हैं क्या आप ये कंट्रोवर्सीज देखने आते हैं? क्या आप किसी का दुख देखने आते हैं? ऑलरेडी अपने लाइफ में इतने दुख है ना, तो अच्छा कंटेंट देखिए जिससे आपको थोड़ा अच्छा लगे। लेकिन जहां तक बात करते हैं, निकी और सुमित ने आज आके एक्चुअली में चीज़ें बताई हैं, ठीक है, कि क्या हुआ था। नॉर्मल डिलीवरी की तरह मतलब बच्चे को डीएनसी के थ्रू नहीं किया क्योंकि आई थिंक फोर्टीन वीक की प्रेगनेंसी थी और एबॉर्शन पिल्स भी दिए गए, उसके बाद इतने पेन में थी, और जब वो फीटस, फीटस कहते हैं जो स्मॉल, बहुत स्मॉल बेबी, उसको जब निकाला उस टाइम मैं ही था और पूरी स्टोरी में और बहुत पेनफुल स्टोरी है। अच्छा मैंने भी जब सुना तो देखिए मुझे भी दुख हुआ और बहुत सुबह सुबह जब ये इस तरह की वीडियोस देखते हैं ना तो you don't feel मतलब हर्ट भी होते हैं पेनफुल भी होता है और भगवान ना करे कभी किसी के साथ ऐसा हो, भगवान ना करे कभी किसी माँ के साथ ऐसा हो। इनफैक्ट मैंने भी ये चीज़ फेस करी है। तो ये भी टाइम है, निकल जाएगा। जब परिवार साथ होता है ना तो दुख बहुत छोटा होता है, लेकिन हालाँकि माँ के लिए सबसे बड़ा दुख है। और जैसे कि इन्होंने भी बोला आज इनके हस्बैंड ने, सुमित ने, कि माँ तो पेट में पालती है, जो बाप होता है वो दिमाग में पालता है, और बाप बहुत आगे तक की सोच लेता है। तो सोचिए उसका कितना बुरा लगा होगा जब वो छोटा सा फीटस जब उन्होंने देखा होगा। उसके बाद भी लोग कहते हैं ना, जब वो निकल जाता है तो पेन नहीं होगा, उसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें हुई। खैर, उनका वीडियो आप लोगों ने देख लिया होगा। मैं, मैंने क्योंकि बहुत पूरा वीडियो नहीं देखा क्योंकि मैं ये सब चीज़ें देख के ना स्ट्रेस में, यार मतलब अच्छा फील नहीं होता। सो मैंने इसलिए नहीं देखा, लेकिन यस डेफिनेटली मैं यहाँ पे यही कहना चाहती हूँ कि आप इस चीज़ से भगवान आपको शक्ति दे। <clears throat> आप निकलो और इन्होंने एक चीज़ और क्लियर करी कि अनप्लान्ड प्रेगनेंसी थी, ठीक है, यहाँ पे। तो मैं आपको यही कहना चाहती हूँ प्लीज़ प्लीज़ प्लान्ड अनप्लान्ड अभी आप सिर्फ़ हेल्थ पे ध्यान दो और बहुत टाइम तक कोई प्रेगनेंसी के लिए मत सोचो। पहले अपना शरीर, डॉक्टर्स ने भी शायद आपको यही एडवाइस किया होगा, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे ना यही मैसेज देना है कि अच्छे वीडियोस देखिए, अच्छे वीडियोस बनाइए। पब्लिक अब बहुत परेशान हो चुकी है, कॉन्ट्रोवर्सीज ही ख़त्म नहीं होती यहाँ पे सोशल मीडिया पे। आए दिन कोई किसी से लड़ रहा है, इन लोगों के तो खैर रेवेन्यू बन जाते हैं, लेकिन एक्चुअली में जो पब्लिक है ना उसको मिलती है क्या, उसको मिलता है दर्द, उसको मिलती है, उसको मिलता है स्ट्रेस। सो फ्रेंड्स, ये मेरा आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप देखते हैं उधर Sarita और जेठू जी कौन सा वीडियो लेकर आने वाले हैं विद प्रूफ, हाँ, जिससे और चीज़ें भी क्लियर हो जाएँगी कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है। हाँ, तो वहाँ पे <clears throat> Sachin ने तो भाई नाट्य रूपांतरण के थ्रू चीज़ें बताई, लेकिन Sarita जी का उसमें जिस तरह से Sachin ने बताई वाकई वो तो मुझे भी रूड लगा। इस तरह से आप किसी के सामने अगर बोलेंगे तो ऑफकोर्स सबको ही बुरा लगेगा, इंसल्ट थी वो, ठीक है, चाहे कितने भी हो, प्रेगनेंसी में भी हो तो भी आप ऐसे नहीं बोल सकते, ठीक है। आप क्या, जैसे आपकी वीडियो में आपके हस्बैंड ने बोला था कि फ्रेंड्स थे, पहले भी इस तरह से ही बात करते थे, लेकिन अभी ही क्यों बात बुरी लगी। पता है बुरी बात तब लगती है अगर आप अकेले में ऐसे करती तो शायद उन्हें इतना नहीं लगता बुरा, लेकिन आपने सबके सामने किया, वो चीज़ उन्हें शायद बुरी लगी। So friend that's it for today. और यस, मेरा वीडियो थोड़ा लेट ज़रूर आया है, लेकिन आना तो था ही। और जो लोग यहाँ पे आके लिख भी रहे थे कि कल आपका वीडियो नहीं आया, मतलब मिस कर रहे हैं काफ़ी लोग, मेरी वीडियो नहीं आती है, तो thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.